कृषि कानूनों के समर्थन में अंबाला के नारायणगढ़ कस्बे में केंद्रीय राज्य मंत्री रतनलाल कटारिया और कुरुक्षेत्र के सांसद नायब सैनी की अगुवाई में निकाली जा रही भाजपा की ट्रैक्टर रैली में एक बुजुर्ग किसान की मौत हो गई, जिसके बाद मृतक भरत सिंह के परिजनों की शिकायत पर पुलिस ने 7 लोगों के खिलाफ IPC की धारा 302, 341, 148, 149 और 120 B के तहत केस दर्ज कर लिया है। मृतक के परिजनों ने बताया कि किसानों के रूप में आए कांग्रेसियों और चढूनी समर्थकों ने ट्रैक्टरों में तोड़फोड़ की और किसान के साथ मारपीट की, जिसकी वजह से किसान की मृत्यु हो गई। फिलहाल मृतक के परिजन दोषियों की गिरफ्तारी की मांग कर रहे हैं।
जिस प्रकार से चढूनी ग्रुप के गुंडों ने किसान की हत्या की है, congress के गुंडों ने किसान की हत्या की है, निर्मल सिंह के गुंडों ने किसान की हत्या की है। इस लोकतंत्र के अंदर हर व्यक्ति को अपनी बात कहने का अधिकार है। किसान शांतिपूर्ण तरीके से जो कृषि कानून बने हैं उनके समर्थन के अंदर अपना प्रदर्शन कर रहे थे। चढूनी ग्रुप के गुंडों ने, congress के गुंडों ने और निर्मल सिंह के गुंडों ने ट्रैक्टरों के ऊपर डंडे बरसाए, पत्थर बरसाए और किसानों को धक्के देकर के नीचे गिरने का काम किया।
शांतिपूर्ण ढंग से ऐसे 700-800 ट्रैक्टर नारायणगढ़ से सियादपुर तक जा रहे थे और रास्ते में कुछ चढूनी ग्रुप के गुंडे, कुछ निर्मल ग्रुप के गुंडे, कुछ कांग्रेसी गुंडे, जिन्होंने रास्ते में रोककर पहले लगा शायद ये कोई अपनी बात रखेंगे, 10 मिनट रखेंगे और चले जाएंगे, झंडे दिखाएंगे, लेकिन एक बीच में समय ऐसा आया उन्होंने वहां पथराव शुरू कर दिया, डंडे मारने शुरू कर दिए और उसी बीच में जिस ट्रैक्टर पर हमारे भरत सिंह जी बैठे थे उस पर 10-15 लोग चढ़ जाते हैं और क्या उनको वो क्षति पहुंचाते हैं।
किसानों के नाम पे राजनीति कर रहे थे congress के कार्यकर्ता और गुरनाम सिंह चढूनी के समर्थक थे, जिन्होंने वहां पर लगभग 20 ट्रैक्टरों के साथ तोड़फोड़ करी है और इनके साथ भी मारपीट करी है, इसके कारण इनकी डेथ हुई है। और वहाँ पर जो मौका पर पहचान लिए गए थे उनको आइडेंटिफाई करके उनके खिलाफ FIR करवा दी गई है। और बाकी जो अन्य लोगों ने द्वारा देखे गए हैं उनको भी आइडेंटिफाई करके उनके खिलाफ भी कार्रवाई करवाई जाएगी, पुलिस को बताया जाएगा।
देखिए, आज एक bjp की तरफ से जिला अध्यक्ष राजेश बतौरा जी, केंद्रीय मंत्री श्री रतनलाल कटारिया जी और MP नायब सैनी जी जो चीफ गेस्ट थे, इसका ऑर्गेनाइजेशन जो है वो बतौरा जी ने किया था। और किसान जो बिल है उनका विधेयक, उसके समर्थन में कुछ किसान ट्रैक्टरों पे थे और जैसे उन्होंने रैली स्टार्ट की है तो कुछ वहाँ पे अपना मिलन पैलेस के पास जो इसका विरोध कर रहे थे लोग, तो वो वहाँ पे काफ़ी इकट्ठा हुए और उनको वो अपना शांति प्रिय प्रदर्शन स्टार्टिंग में करते रहे। तो पुलिस भी मौके पे मौजूद थी, भारी पुलिस बल वहाँ पे मौजूद था। और वो एकदम से उनमें कुछ शरारती तत्व जो होते हैं वो आगे भी आए और उन्होंने रोकने की कोशिश की और पुलिस ने काफ़ी मशक्क़त के बाद वहाँ से।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash TV और बेल आइकन दबाना ना भूलें।